तो आज मैंने आपको इस वीडियो में किनारी सेट करना बताया देखिए कितनी आसानी से ये किनारी सेट हो जाती है तो चलिए इसे बनाना स्टाइट करते हैं फिर से किनारी सेट करना मैं आपको बताती हूं तो चलो स्टाइट करते हैं कैसे किनारी को सेट करते हैं मसीन की सह यह मेरी साड़ी है इसे की आज मैं आपको यानि किनारी को सेट करके बताऊंगे बोवी मसीन से देखिए डेली उचकी साड़ी कैसे सेट करते हैं और किस तरी से कैसे दो मिलट में चुटकियों में और इसकी किनारी सेट हो जाती है बहुत अच्छी आती है अगर आप मसीन से करना चाहते हैं तो मसीन से कर लें बहुत अच्छी लगती है ऑगर आप यानि हातों से पीको करना चाहते हैं तो भी मेरी वीडियों दली हुई है उम्चवान के चैनले पर तो आफ पी को भी कर सकती हैं बट इस वाली साड़ी की किनारी को मैं मसीन से करके दिखाऊंगे देखिए बहुत ही आशानी से हो जाती है क्योंकि अधिशा हो यह क्योंकि पलुकी तरफ ऐसे किनारी होती है इस तरिके से लेशा होती है और जो पेटी कोट के अंदर दपती है ना वह वाली किनारी बहुत अच्छे से सेट हो जाती है मसीन से तो चलिए एक बार में चुटकियों में आपको मसीन से बना कर दिखा दो इसकी किनारी को तो सबसे पहले इसकी किनारी को कट करेंगे किनारी हम थोड़ा सा छोड़ कर कट कर रही हूं मैं आप अपनी साफ से कर लें तो देखिए यहां से अपनी साड़ी के यानि बिलाश मैं सिल नहीं रही हूं इसलिए मैं थोड़ा सा जादा कट कर रही हूं आप बिलाश ले तो ब यह इतना छोड़ा है इसमें अगर आप अपना प्लाज सीले तो यहां से कट करें तो भी दारी यहां से तो मैं बलाज नहीं सिल लई हो इसलिए मैंने यह थोड़ा सा कपपर इसमें बलाज बाला साड़ी में यानि फोड़ दिया है कि देखिए मैंने एक जैसा कट किया है किनारी पूरी और ये ब्लाश का फीस मैंने कट करके हठा दिया है अब क्या करेंगे अब हम अपनी मसीन से सेट करेंगे इसके किनारी को तो पहले मसीन लेंगे किनारी को सेट करेंगे देखिए धागा हम मैचिंग का लेंगे सबसे पहले धागा लगाएंगे मैचिंगा ये देखिए मैंने मैचिंग का दागा लगाया है इसमें है अब आपक नीकिनारी करेंगे हैं तो उलढ़ा कि थरह के हम इस तरीके से मूढाएंगे उलढ़ा एक करेंगे करिक तो इस तरीके से मूलते हुए से परेंगे देखिए इस तरीके से जैसे हम पीको करते हैं वैसे ही साड़ी को गोल गोल हम पीको की तरफ देखो कितनी अच्छी किनारी आएगी इसकी देखिए मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ देखो कितनी अच्छी किनारी आ रही है आपको दीख रही होगी पीको की तरह जैसे कि मैंने अभी इस पे पीको की है तो इसी तरीके से हम पूरी किनारी को ऐसे ही करेंगे से देखिए पूरी किनारी इसी तरीके से आएगी तो इसी तरीके से थोड़ा सा और कर लेती हूँ फिर मैं आपको देखाते हूँ तो देखिए इस तरीके से लास्ट किनारी को हम ऐसे मूड़ते हुए किनारी बूखर एक दम क्लियर हो गए देखो कैसी किनारी आई है देखो किनारी को देखना एक दम सही आई है देखो देखिए तो यह मेरी किनारी सेट करने की वीडियों यहीं तक है देखो तू मचीन से कैसे किनारी सेट करते हैं आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा, पहुत ही असनो तरीके से साडी के किनारी तो अब इसने से हम दागे को कट कर देते हैं और मसीन को हटा देते तो देखिए कितने अच्छी किनारी सेट हो गई देखो सिर्फ दो मिला तुमें ज्यादा टाइम भी नहीं लगा और किनारी सेट हो गई झाल